हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? आप सब तो ठीक होंगे दोस्तों, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे अपने अपने ज़िंदगी में दोस्तों। और दोस्तों आज छोटे भाई की ओर से सादर प्रणाम है आप सबको दोस्तों। तो आज मैं आ गया हूँ इस साइड में, देख सकते हो नाला के साइड में मैं एक औषधि बताने वाला हूँ। यहाँ दूर में है, उसी को ढूंढ कर बहुत मेहनत से मिला है वो औषधि, तो उसी के बारे में मैं बताने वाला हूँ। पुनर्नवा बोलते हैं उसको दोस्तों। तो उसी के बारे में आप सबको बारी बारी से हमारे वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो नया से नया जानकारी आप सबके लिए लेकर आता हूँ, जो मैं जानता हूँ उसी को दिखाता हूँ दोस्तों। तो वो औषधि इधर दिखा है मुझे, तो मैं उसी के बारे में बताने वाला हूँ आप सबको। तो वीडियो पे कंटिन्यू बने रहो दोस्तों, और वीडियो पसंद आता होगा तो हमारे लिए एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि अगला वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। इधर ही है, मैं जा रहा हूँ और आप सबको पहचान करा देता हूँ पुनर्नवा का पौधा किस प्रकार से रहता है और उसे आप सबको परिचय करा देता हूँ दोस्तों। वो किस किस काम में काम आता है सभी को मैं बारी बारी से वीडियो पे कंटिन्यू बने रहो, बताता रहूँगा दोस्तों। उसका प्रयोग भी बताऊँगा और किस प्रकार से प्रयोग करते हैं। चलो और जाकर दिखा देता हूँ मैं, इधर ही लगा हुआ है वो। और देख सकते हो दोस्तों, इस प्रकार से लगा रहता है ज़मीन में पुनर्नुमा का पौधा यही है। आप सब देखकर पहचान लो, इस प्रकार से रहता है। बहुत ही अच्छा दिख रहा है, देख सकते हो पत्ता साफ साफ पथरीली ज़मीन पर रहता है वो। और ये कई बीमारी का इलाज करता है दोस्तों, देख सकते हो फिर से जवान बना देगा आपको ये घास। तो दोस्तों हमारे वीडियो में ना नए से नए जानकारी आप सबके लिए लेकर आते रहते हैं। तो मानव जीवन को बहुत ही अच्छा सुंदर बना देता है इसका औषधि प्रयोग करने से। आप सब इसका प्रयोग कर लिए तो बहुत खुश हो जाओगे। डायबिटीज को कमी भी करता है, कम करता है। और इसका 20 ग्राम पुनर्नवा को रोजाना दूध के साथ छः महीने तक लगातार पीने से मनुष्य की उम्र बढ़ जाती है दोस्तों। पुनर्नवा की जड़ को तीन ग्राम पूर्ण चूर्ण में लगभग आधा ग्राम हल्दी को मिलाकर सुबह शाम खिलाने से दमा रोग मिट जाता है। पुनर्नवा को पत्ते के रस सुबह शाम 10 से 20 मिलीलीटर सेवन करने से अतिरिक्त और बाहरी बाहरी घावों पर भी और सूजन को भी ठीक करता है। इसका पुनर्नवा का काढ़ा पीने से और पुनर्नवा कई बीमारी का भी इलाज करता है दोस्तों। जोड़ों को दर्द को भी गायब कर देता है।
और यह लीवर को भी अच्छा करता है, मोटापे के लिए भी बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है, मधुमेह के लिए भी, शारीरिक कमजोरी रहता है उसको भी, और मूत्र विकार जो संक्रमण रहता है उसके लिए भी बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है। ये पुनर्नुमा बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो पुनर्नुमा आप कभी देख जाए और मिल जाए तो इसका प्रयोग करके ज़रूर देखना दोस्तों। मैं तो इसका प्रयोग और रिजल्ट देख चुका हूँ, तो ये वीडियो आप सबके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों। मधुमेह के लिए भी तो रामबाण है। और दोस्तों आज के जानकारी वीडियो में बस इतना ही। पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।